आपके पास oneplus nord C E three lite है या फिर वन प्लस का कोई भी फ़ोन है तो यहाँ पे आप caller ID announcement कैसे सेट कर सकते हैं, कैसे टर्न ऑफ कर सकते हैं। Caller ID announcement यानी कि किसी का कॉल आता है तो अनाउंस करता है ना, कि पढ़ के बताता है कि इस पर्सन का कॉल आया है। तो इसके लिए आप यहाँ पे डायलर पे जाएंगे। अगर गूगल डायलर है आपके फ़ोन में तो ये वर्क करता है। और यहाँ पे आपको जाना है थ्री डॉट पे, सेटिंग पे, और यहाँ पे caller ID announcement के ऊपर आपको क्लिक करना है और इसके बाद अनाउंस Caller ID पे क्लिक कर लेंगे। यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे। एक तो ऑलवेज़ रिकॉर्ड, यानी कि हमेशा आपकी कॉल जो है रिकॉर्ड मतलब अनाउंस करेगा, सॉरी। एक तो ऑलवेज़ कॉल अनाउंस कि हमेशा आपकी कॉल जो है अनाउंस करेगा, चाहे वो आपका फ़ोन स्पीकर पे है या पॉकेट में है या फिर ईयरफोन लगा रखा है, कोई दिक्कत नहीं है, कैसी भी कंडीशन हो हमेशा ये अनाउंस करेगा। सेकंड ऑप्शन क्या होता है कि when using headset, अगर आप हेडफोन वगैरह लगा रखा है, मतलब ब्लूटूथ या फिर ईयरफोन वगैरह, तो ये आपका कॉल अनाउंस करेगा, आपको बताएगा कि हाँ this person की कॉल आ रही है, नाम पढ़ के। और अननोन होगा तो अननोन बोलेगा। और किसी को हटाना है कॉल अनाउंसमेंट तो ये नेवर कर देंगे, तो कॉल आपकी अनाउंस नहीं करेगा। तो इन दोनों कंडीशन में से, तीनों में से कोई सा भी आप सेट कर देंगे। सेट करने के लिए ऑलवेज़ या ये वाला, और हटाने के लिए नेवर। तो इस टाइप से सेटिंग कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।